हेलफ इस इस यार होस परचित पंगार अगर आपने हमारे चैनल को अप तक सब्सक्राइब नहीं करें तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें क्योंकि हम अमारे चैनल पे पैट्स रिलेटिड वीडियो बढ़ाते हैं और एक एनिमल न्यू सीरीज भी चलाते हैं तो आप इ कि ने फर्स्ट परिट की जो है इस ब्राजीलियन मेस्टिट ए मैस्टिफ में लार्ज वरकिंग साइस डॉट ब्रीट इस प्रीट का ओरी चनल ब्राजील से इस ब्रीट को कौन सी ब्रीट से कमबाइन करके बढ़ाये गया था ब्लड हूंड इंगलीश मैस्टिफ और कई औ परमर आके उनको पगड़ना ले अब इसका मेन पर्परस कहता है इस डॉप प्रीड का मतलब यह प्रोटेक्टिव टाइप का डॉप रीड है अब बात करते हैं सब्सक्राइब की इसकी जर्नल अपेरेंस डॉप प्रीड का ब्रोड स्कल्ल होता है और यह की मैस्टिव तैप ब्रीड होती है मतलब लार साइज डॉप रीड होती है इसकी जो स्कीन होती है वो लूज स्कीन होती है और इसकी बॉंस लॉंग होती है लॉंग बॉंस होती है और इसके जो कलर्स होते हैं वह ब्रिंडल फोन ब्लैक और वाइट कलर में मिनता है इसका कोट्ट होता है इसका मेल का वेट है 50 kg से ज्यादा मोर्देन 50 kg और फीमेल का है 40 kg से ज्यादा हाइड एज डोल परीड की मेल की मेल की है 65 cm से 75 cm के बीच में और फीमेल की यह आजए कि 60-70 cm के बीच में अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की कि क्या यह आपके लिए पर्फेक्ट है यह नहीं है मैं कुछ पॉइंट्स बता हुआ उसी साफ से आप देखना है यह आपके लिए पर्फेक्ट है यह सबसे पहली बात मैं रगमेंट नहीं करूआ जिनके पास कि यह और यह बात करते हैं इसकी एकसराइज के बारे में इसको एट लीस्ट इसको एट लीस्ट वन आर की एकसराइज ज़रूरी है और लोग वो इसको पसंदा है लोग डेलियोक्स उबह और शाम को आप लेगे जाओ तो इसको पसंद है हेल्दी रहेगा उससे हैं अब बात करते हैं ग्रूमिंग की ग्रूमिंग में आपको इतना टाइम देने की जूरत नहीं है क्योंकि इसका शॉर्ट कोट होता है तो आप वीग में एट लीस्ट दो बार ब्रस करें इसको और मंथ में एक बार आप बेदिंग कराएंगे तो इस लिए इनफ होगा चीछा रहते हैं यह डोग एर क्सीmos बज्याइशन जरूरे हुआ है उत प्रॉपर तरीके से लूपिस्टर के बहुत्या वाच्य के लिए ले रख सकते हो इसको न烹जट लेट के भंगी तão तो आप इस लोग पर परपस में बहुत अच्छी तरीके से रख सकते हैं अब बात करते हैं लास्ट क्या प्राइज है इस डोग ब्रीट का प्राइज से स्टार्ट हो जाता है अब अब यह पोचला जाते हैं कितना ही ले जाओ वाभी से क्वाल्टिक अपर डिमेंट करेंगा क्योंकि इंडियन मार्केट में अभी यह रेयर डोग ब्रीट तो भी इतनी ज्यादा है नहीं तो इसलिए इसका हाई प्राइज है और अगर आप इस डोग को इंपोर्ट कराते हैं तो कमसे हम पार्स चार से पांच है लाग रपे लगें करें आप ब्राइज है